तो hey guys, welcome to banking 101 tips. मेरा नाम है विक्रमादित्य और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जो काफ़ी सारे लोगों ने पूछा है सवाल कि एसबीआई के उनके अकाउंट में जब भी वो स्टेटमेंट लेते हैं तो स्टेटमेंट के लिए चार्जेस कितने लगते हैं। ठीक है, काफ़ी सारे लोगों को कन्फ्यूजन था, तो यही कन्फ्यूजन मैं आपका दूर करने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, जब भी आप अपने अकाउंट का स्टेटमेंट लेते हैं बैंक में जाके, चाहे आपका सेविंग खाता रहे या फिर आपकी शॉप के नाम पर करंट खाता रहे, तो उसके लिए चार्जेस आपको पे करने पड़ते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट जो होता है करंट अकाउंट्स के लिए वो तो फ्री होता है, मंथली जो स्टेटमेंट होता है, ठीक है, मगर सेविंग अकाउंट के लिए स्टेटमेंट फ्री नहीं होता है। अगर आपको अपने अकाउंट में ट्रांजेक्शन देखना है तो आपको अपना पासबुक जो है वो अपडेट कराना पड़ेगा, वो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। मगर करंट अकाउंट में पासबुक नहीं मिलता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। इस केस में उन्हें स्टेटमेंट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि उनको जो उनका इनकम टैक्स वगैरह है उसके लिए वो लगता ही है स्टेटमेंट, ठीक है। तो इसके लिए उनको मंथली स्टेटमेंट फ्री है, हर मंथ का वन टाइम स्टेटमेंट फ्री है। बट अगर आप डुप्लीकेट स्टेटमेंट लेने जाते हो करंट वाले, तो आपको चार्जेस देने पड़ेंगे जैसे सेविंग वालों को देने पड़ते हैं, ठीक है। तो ये चार्जेस कितने होते हैं, तो देखिए, अगर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से स्टेटमेंट लेने जाते हो तो आपको जो है चार्जेस आते हैं एक सौ अठारह रुपये, सौ रुपये चार्जेस होते हैं, एटीन परसेंट उस पर जीएसटी लगता है। तो एक सौ अठारह रुपये चार्जेस होते हैं एक पेज के, एक पेज या फिर फोर्टी एंट्रीज, मतलब चालीस एंट्री अगर आ जाती है आपकी तो चालीस एंट्री आने के लिए आपको दो तीन पेज लग जाएंगे, तो चालीस एंट्री तक आपको जो है वो एक सौ अठारह रुपये देने हैं। और चालीस एंट्री से अगर ज़्यादा एंट्रीज हो गई तो आपको मल्टीपल में, एक सौ अठारह के मल्टीपल में, मतलब और एक सौ अठारह रुपये लगेंगे। तो ये चार्जेस होते हैं जो आपको बैंक में पे करने होते हैं, ऑटोमेटिकली ये अपने अकाउंट से डेबिट हो जाता है, ठीक है। अगर आपके अकाउंट में पैसे नहीं हो गए तो आपको स्टेटमेंट नहीं मिलता है, तो आप ये बात ध्यान में रखिए। वन पेज अगर आपकी दो एंट्री भी होगी तो भी एक सौ अठारह रुपये लगेंगे, चालीस एंट्रीज भी होगी तो एक सौ अठारह रुपये ही लगेंगे, ठीक है। चालीस एंट्री से अगर ज़्यादा एंट्रीज होती है तो आपको एक सौ अठारह के मल्टीपल में आएगा, मतलब चालीस अस्सी एंट्री तक एक सौ अठारह प्लस एक सौ अठारह लगेगा, अस्सी से ज़्यादा हो गई तो फिर और एक सौ अठारह, ठीक है। तो, तो ये आपको देखना है कि आपके अकाउंट में एंट्रीज बहुत अगर ज़्यादा है तो आप ऑनलाइन स्टेटमेंट लीजिए इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। बट अगर आप बैंक में जाके एप्लीकेशन करते हो स्टेटमेंट के लिए तो आपको तो वो पेजेस और उसका टोटल चार्जेस जो होते हैं बैंक के वो तो देने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो, और इसका अल्टरनेट भी है, आप ऑनलाइन देख सकते हो, एटीएम से मिनी स्टेटमेंट ले लो, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। योनो अकाउंट से अपना स्टेटमेंट चेक कर लो, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आप S B I quick app download करते हो तो उसमें भी आपके पिछले दस ट्रांजेक्शन आ जाते हैं, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो मतलब अल्टरनेट काफ़ी सारे हैं, बट अगर आप बैंक से जाके लो, लोगे तो ही आपको पैसे लगेंगे। इस अल्टरनेटिव्स के लिए आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।